रविवार है आज। आज सूर्य देव का उपाय आप करोगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और ये उपाय आपको रात को सोते समय करना है, जब सूर्यास्त हो जाता है या जो सो, आप सोते हैं उस उस समय आपको करना है। तो वीडियो में बने रहिए। आज मैं आपको बताने वाली हूँ रात को सोने से पहले अपने सिरहाने क्या चीज़ रखें या अपने अंगूठे पे क्या चीज़ लगाएँ या अपनी इस फिंगर पे क्या चीज़ लगा दें जिससे आपका भाग्योदय हो जाए और आपका किस्मत चमक जाए और आपके नसीब में अब तक जो आपको प्राप्त नहीं हो रहा था, अब वो भी आपको प्राप्त होता चला जाए। ऐसा उपाय ये आज का चमत्कारी है तो वीडियो में बने रहिए। मैं हूँ आपकी अपनी डॉक्टर उमाश्री। मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है, आज भी आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? अपने हालचाल बताते रहा करिए, अच्छा लगता है आपके हालचाल जानकर। मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं सदा खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहें, मेरी यही ब्लेसिंग्स उनके लिए होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। मित्रों, आज का जो उपाय है ये तीन चार तरह से आप कर सकते हैं। आप अपने सिरहाने भी रख सकते हैं। सिरहाने रखना हो तो गेहूँ के दाने आपको रखने पड़ेंगे और आपको दस की संख्या में गेहूँ के दाने रखने हैं अपने सिरहाने। उन दानों को आप पक्षियों को डाल दें प्रातःकाल। ऐसा करने से आपका सूर्य मजबूत होगा, क्योंकि सूर्य का जो पदार्थ है गेहूं को माना गया है। हालांकि कुछ कंडीशन में मंगल को भी इसका आ, मतलब इससे रिलेटेड रिलेट कर, कर किया जाता है, लेकिन आज मैं आपको बता जानकारी दे रही हूँ वो सूर्य से संबंधित ही दे रही हूँ, क्योंकि आज रविवार है। तो सूर्य देव के निमित्त आप दस दाने रख दीजिए और ये किसी पक्षी को आप खिला दीजिए तो आपको बहुत फ़ायदा और पुण्य की प्राप्ति होगी। और दूसरा उपाय भी है, वो आपको करना है अपनी जो अंगूठी पहनने की, मतलब जो उंगली होती है ना, जो जिसको हम रिंग फिंगर बोलते हैं, बेसिकली वो सूर्य की भी उंगली होती है। और सूर्य जो होता है हमारी ज़िंदगी में बहुत महत्व रखता है, ये आपको पता ही है। तो इस उंगली पे आप भगवा कलर का नेल पेंट लगा के सो जाइए और सूर्य देव के मंत्र जप कर सो जाइए, आपको तुरंत लाभ मिलेगा और आपके मान सम्मान में जो कमी आ रही थी वो दूर होती नज़र आएगी आपको। ऐसा चमत्कारी उपाय मैं आपको बता आज मैं बताने जा रही हूँ। आप भगवा कलर का रुमाल भी ले सकते हैं, उस रुमाल को आप अपने सिरहाने रख ही दीजिए और उसमें एक तांबे का टुकड़ा और एक माणक रख दीजिए। ऐसा करने से भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप रात्रि को सोने से पूर्व आदित्य हृदय स्त्रोत का जाप करके सोइए, आपका मान सम्मान करोड़ों गुना बढ़ जाएगा और आपके पास करोड़ों गुना धन भी आएगा सूर्यदेव के प्रताप से।
तो इस ऐसा भी आप कर सकते हैं। मैंने कोई कई उपाय आपको आज बताए हैं और बताने जा रही हूँ, तो इनसे इनमें से जो भी आपके लिए सूटेबल हो, अनुकूल हो, उसको आप करिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप तांबे का जो सूर्य होता है उसको भी अपने सिरहाने रख के सो सो सकते हैं, क्योंकि सूर्यदेव सृष्टि की आत्मा है और सृष्टि की आत्मा होने से उनको बहुत ज़्यादा प्रताप उनको प्राप्त हुआ है और वो यश और कीर्ति सब मनुष्यों को देने वाले हैं। तो उनसे निवेदन करके और उनकी प्रार्थना करके और मंत्र जाप करके आप रात्रि को सोते हैं तो प्रातःकाल आपको जगते ही स्फूर्ति का अनुभव होता है और आपके जीवन में जो आप चाहते हैं वो होने लगता है। आपका यश और कीर्ति चारों दिशाओं में फैलता है, ऐसा आपका व्यक्तित्व हो जाता है। आप भगवा कलर का पिलो भी लगा के सो सकते हैं। भगवा कलर का पिलो लगाने से भी आपको सूर्य की अच्छे पावर मिलेगी और क्योंकि सूर्य का कलर है ये, तो सूर्य की पावर आपको प्राप्त करनी है तो भगवा कलर का पिलो आप लगाएं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा और इस इससे करने से आपका नाम चारों दिशाओं में चमकेगा। आप सिंदूर जो होता है ना, सिंदूर मतलब ऑरेंज कलर का सिंदूर, उसका एक तिलक भी लगा के सो सकते हैं। ऐसे भी करने से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आपके पास भगवा कलर के पिलो नहीं है और अन्य कलर का पिलो है तो आप सिंदूर का तिलक लगा के सो जाइए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा और आपकी यश और कीर्ति चारों दिशाओं में फैलेगी। तो आज का वीडियो आपके लिए ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो इसको लाइक करना और कमेंट सेक्शन में आके बताना कि मैं किस तरह की वीडियो आपके लिए बनाऊं जो आपको फ़ायदा पहुंचा सके। मेरे यूट्यूब पर 5100 वीडियो अवेलेबल हैं जो आपका आशीर्वाद और दुआओं का नतीजा है, तो इनको भी आप देख सकते हैं। बस आपको सर्च करना होता है डॉक्टर उमाश्री, मेरे वीडियो आपके सामने आ जाते हैं जो तरह तरह से आपको लाभ की प्राप्ति कराने में समर्थ होते हैं। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। रात्रि को सोने से पूर्व उपाय ज़रूर कीजिएगा, हो सकता है आपका भला हो जाए, क्योंकि इसमें विश्वास करना ज़रूरी है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो मत कीजिएगा ये उपाय, लेकिन अगर आपको उपाय में विश्वास है, आप पॉजिटिव सोचते हैं और आपका निश्चय दृढ़ है, तो आपको अच्छा लाभ इससे अवश्य ही प्राप्त होगा। पैसा भी आपको मिलेगा और आपको यश और कीर्ति और मान सम्मान में कमी अगर महसूस कर रहे हैं तो वो वो यश और कीर्ति भी आपको मिलने चालू हो जाएगी। आप किसी दैवज्ञ से पूछकर तांबे की अंगूठी या तांबे का कड़ा भी धारण कर सकते हैं और माणक और या पोटा भी धारण कर कर सकते हैं, इससे भी आपको लाभ होगा। लेकिन अगर आपके लिए सूर्य प्रतिकूल है तो आप सूर्य देव को जल चढ़ाना प्रारंभ कर दीजिए, इससे भी आपका मान सम्मान कई गुना बढ़ता है। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।